इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Rivaben 2.5 mg tablet एक दवा है जिसे anticoagulant या blood thinner यानि की खून पतला करने की दवा के नाम से जाना जाता है. यह खून के ठक्के बनना की रोकथाम और इलाज करने में मदद करता है. इसका इस्तेमाल stroke और hot attack के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है. यह आपकी टांगों, हेफ़डों, मस्तिश्क और hot की नसों में कलॉट बनने से रोकता है और उनका इलाज करता है. रिवाबेन 2.5 mg टैबलेट को सामान्य तोर पर अनियमित hot rhythm यानि की atrial fibrillation वाले मरीजों में कलॉट बनने की रोकथाम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. ये उन लोगों में ठक्के होने के जोखिम को भी कम करता है जो घुटने या कूले के प्रतिस्थापन की सर्जरी करा चुके हैं. इसे भोजन के साथ लेना चाहिए और हर दिन एक ही समय पर लेना बहतर होता है. आपको इस दवा को कई वर्षों तक कुछ मामनों में तो जीवन के लिए भी लेना पर सकता है. अपने डॉक्टर के मार्ट दर्शन के बिना इसे लेना बंद न करें और नहीं खुराक बदले यह आपको तेजी से हौट अटैक, स्ट्रोक या ट्रोम्बोसिस यानि की रक्त वहिका के भीतर खुन के ठकके की एक सनरचना के जोखिम पर डाल सकता है. आप अपनी लाइफ अस्टाइल में बदलाव करके, जैसे की धूंडपान न करना, स्वस्ट डाइट खाना, नियमित असानी से खून निकलना होना है. उदाहरन के लिए, नाक से ब्लीडिंग होना या नील पढ़ना. अगर आपको किसी लक्षन का अनुभव होता है, तो अपने डॉक्टर को तुरंद बताएं. Do not take this medicine if you have severe kidney or liver problems, if you are currently bleeding or if you are taking other medicines to reduce blood clotting. इस दवा का इस्तिमाल करते समय आपको स्तनपान नहीं कराना चाहिए. अन्या anticoagulant से विपरीत, इस दवा को लेते समय एक regular blood taste, यानि की PTINR, की आवशक्ता नहीं होती है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, notification bell icon पर क्लिक करें. और all notification को क्लिक करें. धन्यवाद.